जिस बात को लेकर सबसे ज़्यादा इंतज़ार था कि वाकई में अगर ये कांड हुआ है दस तारीख को, दस जून को, तो भाई जिसके साथ हुआ वो चुप्पी का है साधे बैठा है, हैं वो बोल का है नहीं रहा है। तो जी हाँ, अब वो बोल चुका है। अभी तक लोग बार बार लगातार यही बोल रहे थे ना कि अगर उसका टांग टूटा होता, हाथ टूटा होता तो हम जानते, क्योंकि मार पिटाई कुटाई हुई है, ऐसे कैसे। कुछ लोग तो इतने बड़े बड़े एक्सप्लेनेशन दे रहे थे कि भाई साहब कुटाई होता है तो कोई चल फिर के आए पाता, वो तो पी के गवा था, लगा के गवा था, लेकिन इतनी दूर से गाड़ी चला के पी के लगा के गया था। और साथ में इसकी महिला वकील भी बैठ गई एक पियक्कड़ आदमी के साथ। मतलब बिना सिर पैर की बातें हमने लगातार बार बार कई दिन तक सुनी हैं। और कुछ ऐसी चीज़ें, मतलब भाई का ही बताएं, ऐसी ऐसी बातें लेके लोग आ जा रहे थे। और कहीं ना कहीं सपोर्टर्स भी बस इसी चीज़ को लेकर तमाम लोग बोल रहे थे कि काश वो कुछ बोले, काश वो कुछ बोले, काश वो कुछ बोले, वो क्यों नहीं बोल रहा है, उसके साथ इतनी बड़ी ट्रेजेडी हुई है तो वो चुप्पी साधे क्यों बैठा है, अब ये सही टाइम आया है उसको बोलने का, क्यों नहीं बोल रहा है, फलान ढमाक। और इतने सारे इल्ज़ामात के साथ आप उनको क्यों परेशान कर रहे हो। टरू वालों के मैसेजेस, आप वो घूम रही हैं खुले में, आज़ादी जी रही हैं, लाइफ के मज़े ले रही हैं, जीवन का आनंद उठा रहे हैं, सुकून मिला है जाए के, जिज्जी को गिफ्ट मिल चुका है पिटाई का। वाह जी वाह। हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ इस कार्यक्रम में। और इस कार्यक्रम में कुछ सच्ची बातें आपके सामने आने वाली हैं, जैसे कि कुछ सब्सक्राइबर्स जो कि इनको सपोर्ट करते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी वो सुनना चाहते थे उनके मुंह से, क्यों, कैसे, कहाँ, क्या हुआ। क्योंकि जो चीज़ें सामने आई वो दूसरे थर्ड पार्टी की तरफ से, जो कोई वहाँ पे था या फिर कोई जान पहचान का था या फिर वहाँ का कोई आसपास का रिश्तेदार किसी न किसी का निकला, तो इस प्रकार से जो माध्यम कड़ियों से जानकारी मिली उसको ना जनता एक्सेप्ट नहीं कर पा रही थी। उनका कहना था कि भाई वो तो हंस के दिखाए रहे हैं, वो तो मम्मी जी से बात कर रहे हैं, वो तो वैष्णो माता जी का प्लान बना रहे हैं, तमाम तरह की बातें हो रही हैं, तमाम तरह की चीज़ें हो रही हैं। अगर इतना सब कुछ हुआ होता तो उनके चेहरे पे हंसी और खुशी नहीं हुई होती, और उन्होंने कुछ बोला होता, अपना सामने रखा होता। हम्म और जिज्जी लोग उधर अलग से एक्टिंग कर रही थी, सोलन से शिमला, शिमला से मनाली, मनाली से फिर कहाँ पता नहीं। हम्म तो उधर अलग से दिखाया जा रहा था कि उन लोगों के भी चेहरों पे एकदम सिकन तक नहीं है, तो अगर सिकन नहीं है तो भाई साहब कुछ हुई भी नहीं करा है, है? और लगातार बार बार जो यहाँ वर्डिंग तक बताई जा रही थी कि ऐसा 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 हुआ, फिर ऐसा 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 हुआ, सामने वाली पार्टी ने कैसे किस तरीके से अपना कोशिश करा प्रोवोक करने की, फिर नहीं प्रोवोक हुआ तो कुछ दूसरा लेवल चली गवा, किसने सबसे पहले हाथा पाई, इधर उधर धक्का धुक्की करा, ये सारी चीज़ें। लेकिन सब्सक्राइबर, कुछ सब्सक्राइबर्स कुछ तो ट्रस्ट कर रहे थे, कुछ का ये था जो कि वो मैं नहीं कहूँगी वो गलत है, क्योंकि अपना अपना सबका मापदंड होता है सोचने का, सबकी अपनी अपनी सोच होती है कि भाई साहब जिस बंदे के साथ हुआ वो को तो कुछ बोल नहीं रहा, बाकी के सारे के सारे बोल रहे हैं, तो किसी का ये सोचना मैं नहीं कहती हूँ कि वो अपने सोच से गलत है, बिल्कुल नहीं, उसका पॉइंट ऑफ व्यू बिल्कुल सही है कि जिस बंदे के साथ हुआ उसने तो भाई हंसी खुशी के साथ अपना वीडियो बनाया है, बाकी का अपना रूटीन दिखाया जो डेली रूटीन होता है मम्मी जी के साथ अपनी। तो कहीं ना कहीं लोगों का जो ये था वो कोई मैं नहीं कह रही हूँ कि इनवैलिड था, पर भाई साहब अब एक लंबी चुप्पी के बाद कुछ चीज़ों में आ चुका है जवाब। जी हाँ, ये जो घटना हुई है उसको लेकर सिर्फ एक लोगों के चैनल पे कमेंट्स नहीं है भाई, जितने भी कुनबावासी हैं उन पर भी गया, कुछ लोगों ने डिलीट कर दिया, कुछ ऐसे कमेंट्स रखे भी गए जिनमें उनके सपोर्टर्स सो कॉल्ड गाली गलौज वाले लोग या फिर फेक आईडीज़ जो रिप्लाई कर रही थी, ऐसा नहीं ऐसा, सेटिंग के साथ आया, दारू पी के आया, पच्चीस फीट दूर था, फलान था, ढमाक था, जिसमें एक्सप्लेनेशन था, जिसमें इनके लिए गाली गलौज थी, वो सारी चीज़ें उन्होंने रखी। ठीक है, तो ये तो तभी साबित हो चुका था कि हुआ है, क्योंकि सपोर्टर्स चैनल तो भाई कैसी कैसी बातें कर रहे हैं कि धुना गया, तोड़ा गया और उसका ये उसका वो, तो कहीं ना कहीं हामी वो लोग भर रहे हैं और कहीं ना कहीं वो कमेंट जो उनके चैनल्स पे रखे हैं, भले वो सारे डिलीट हो गए हैं, जिनमें उनको लेकर भर भर के गुबार भरा था सबके मनों में, तो उन्होंने अपना लिखा वो डिलीट कर दिया। पर कहीं ना कहीं जब उधर से इन लोगों को बोला गया, कागजी फैमिली को बोला गया, ankush को बोला गया, वो कमेंट्स रखे गए, तो फाइनली ankush ने भी चुप्पी तोड़ी है। अब किस प्रकार से तोड़ी, अभी करंट टाइम में उनका कोई वीडियो नहीं आया है, पर उन्होंने जो चुप्पी तोड़ी है वो लोगों की बातों से तोड़ी है। लोगों ने, मैं यहाँ पर आपको लगा भी दूंगी, आप देख भी लीजिएगा, क्योंकि अगर मैं पढ़ूंगी तो लोग हो सकता है अभी भी ट्रस्ट इशू आए, तो इसलिए मैं यहाँ पर आपको लगा भी रही हूँ, आप आराम से पढ़ सकते हैं कि किस प्रकार से क्या-क्या चीज़ें हुई हैं। साफ-साफ पूछा है एक सब्सक्राइबर ने कि ankush प्लीज़ सच बताओ, ये क्या सच बात है कि आपके साथ कोर्ट कंपाउंड में मारपीट हुई है, आपके साथ मिसबिहेव हुआ है, ये क्या सच है? यहाँ पर सब्सक्राइबर ने पूछा और ankush की तरफ से जवाब आया है, और ये लगभग दो घंटे पहले उन्होंने जवाब दिया था। यहाँ पर सीधे सीधे उन्होंने यस लिखा है, क्योंकि तमाम लोग बोल रहे हैं और तमाम लोग ये भी कह रहे हैं कि नहीं ये झूठ है, अफवाह है, जानबूझ के ऐसी चीज़ें फैलाई गई हैं, जब मारा गया था तब तो बोला नहीं गया और अब बोला जा रहा है। तो भाई साहब फिर से उसी सब्सक्राइबर ने दोबारा पूछा, एक दूसरे सब्सक्राइबर उन्होंने दोबारा पूछा, अंकुश हमने सुना है कि आपको अब्यूज़ भी किया गया, थ्रेट भी दिया गया है, क्या ये भी सच है? प्लीज़ रिप्लाई करो। क्योंकि देखिए अभी वो कुछ बोल नहीं रहे हैं, ना ही किसी प्रकार से उन्होंने कोई अपना वीडियो बनाया है, ना ही अपनी कोई कम्युनिटी पोस्ट करी। वजह जो भी है, मैंने पहले भी कहा है कि हो सकता है वो कानूनी प्रक्रिया के अंतर्गत कुछ अब करना चाह रहे हों, क्योंकि भाई इट्स हाई टाइम लीगल जाने का या फिर उनका जो भी है, क्योंकि आप सबको मुंह से बात करने का अधिकार है, लोकतंत्र में रह रहे हो, अपना विचार व्यक्त करने का अधिकार है, लेकिन हाथ पर चलाने का अधिकार तो बिल्कुल भी नहीं है, है ना। चाहे वो कोई कागजी रिश्ता हो या खूनी रिश्ता हो, पड़ोसी का रिश्ता हो, गांव वाले का रिश्ता हो, विदेश का रिश्ता हो, कोई भी किसी प्रकार का रिश्ता हो, कानून ये भी बोलता है कि आप किसी के ऊपर हाथ नहीं उठा सकते। उसके बावजूद अगर ये सारी चीज़ें हुई हैं तो भाई साहब गलत हैं। तो इस चीज़ को लेकर जब इन्होंने ये चीज़ बोली तो उन्होंने साफ साफ फिर से लिखा कि हाँ यस, हमारे साथ मिसबिहेव भी हुआ है, है ना, और थ्रेट भी दी गई। उन्होंने उसको ना एक्सेप्ट किया कि हाँ यस हुआ है। अब ये जब इतनी सारी चीज़ें इन्होंने यस कर दी हैं, उसके बावजूद अभी लोगों को क्या अब कुछ शंका रह गई है? हाँ, इनका वर्जन कब आएगा, इनके मुंह से आप कब सुन पाएंगे इनकी साइड की स्टोरी? क्योंकि इनके ऊपर भी तो बहुत सारे एलिगेशन साइड वाले लोग लगा रहे हैं, मतलब विपक्ष दल, मतलब गाली गलौज वाले लोग जो सही भाषा में अपने चीज़ों को भी नहीं रख सकते। मैंने हमेशा बोला है कि भाई साहब अगर आपको कुछ भी बोलना है किसी के पक्ष में विपक्ष में, अरे कुछ भी करना है, तर्क वितर्क, भाषा का तो सही यूज़ कीजिए, लेकिन नहीं, भाषा भाई साहब वो लेवल की ही होती है, क्या ही बोल सकते हैं। इसके अलावा एक कमेंट और है जो कि मैं आपको पढ़ के सुनाना चाहूँगी। ये एक सब्सक्राइबर है जिन्होंने कभी भी इनको ज़्यादा कमेंट नहीं किया है और आज इन्होंने कहा है कि भाई आपके साथ जो कोर्ट परिसर में हुआ, अगर आप उससे एग्री करते हो तो नो क्वेश्चन, बट अगर आप एग्री नहीं करते हो तो भाई साहब उस इंसिडेंस के बाद दो लोग ब्लॉग आ चुके हैं और किसी ने उस इंसिडेंस के बारे में एक चीज़ भी नहीं बोली है। और अगर अभी भी आप कोई नेक्स्ट स्टेप नहीं लेते हो, लगातार अगर आप चुप बैठते हो, तो अगर आप दबोगे तो लगातार आपको बस दबाया जाएगा। और उसके लिए आप भाई साहब अगर आप अपना बेटा है उसके लिए भी जो आपने थैंक यू बोला था मिलाने के लिए, किस लिए बोला था जब कुछ इतना सब कुछ हो गया, वो किस प्रकार का थैंक यू था कि मिलाने के लिए थैंक यू, टाइटल में भी थैंक यू लिखा था। हाँ, तो इन्होंने साफ साफ लिखा है कि भाई बहुत हो गया, अब आपका ना टाइम आ चुका है एक एक्शन लेने का। यहाँ पर भी इन्होंने ओके लिखा है, तो इस ओके का मतलब है कि हाँ गॉट it, अभी जो मुझे करना है मैं करूँगा। और हो सकता है कि अभी तक कर लिया गया हो, क्योंकि जो जनता है ना पूरे तरीके से इनके साथ में है। बाकी बहुत सारे लोग हैं जो कानून से भी जुड़े हैं, वो कानूनी हेल्प भी बता रहे हैं, दूसरे तरीके से भी हेल्प करने को तमाम लोग उनको जो है कांटेक्ट कर रहे हैं। क्योंकि भाई अगर लगातार बार बार कोई एक इंसान झुक रहा है तो आप उसको बस झुकाते चले जा रहे हो, झुकाते चले जा रहे हो, मतलब क्या ही बात है। तुम उस गली से गुजर गए तो वो केस भी हो गया और झूठा था, और एक घटिया ब्लॉग और कम्युनिटी लाइव ऐसे ऐसे करके लोग बातें कर रहे हैं, झूठ पे झूठ बोलकर हद हो गई है। अब तुम पे भरोसा हम करते हैं, लेकिन तुम भी कुछ नहीं बोल रहे हो, तुम एक्शन लो। मुझे यकीन है, मुझे हैरत है कि तुम अभी तक सब्र पे हो। क्या परवरिश दी है आंटी ने तुम्हें, इतना पेशेंस कैसे है। सल्यूट भाई, सल्यूट तक लोगों को कर रहे हैं कि भाई इतना पेशेंस किस वजह से, अभी तक चुप्पी कैसे मारे हो। और लोग गंध पे गंध बुलवाए जा रहे हैं नॉन स्टॉप। दर्शकों आपको याद दिला दूं कि ये वही लोग हैं जो बोल रहे थे कि मुझे घर जाना है, तुम ले क्यों नहीं जा रहे हो। आज वही बोल रहे हैं कि कूटा गया, पीटा गया, फुटेज ऐसी आई, फुटेज वैसी आई। ये वही लोग हैं जो कल तक एक्सेप्ट नहीं कर रहे थे कि कुछ ऐसा हुआ है, झूठी बातें, अफवाहें हैं, फैलाया जा रहा है, जानबूझ के सामने वाले की इमेज को ख़राब किया जा रहा है, जानबूझ के एक दीदी की एनिवर्सरी को ख़राब किया जा रहा है। ये सारे सफाई नामे एलिगेशन जो लगे हुए थे वो दे रहे थे टरू सब्सक्राइबर्स। टरू वालों अब क्या कहोगे जो तुम कल उचक उचक के बोल रहे थे, हम्म बहुत अच्छे से अपनी जिज्जी का साइड ले रहे थे कि जिज्जी को परेशान किया जा रहा है, वो बेचारी अपने खुले मन से घूम रही है, पहली बार मनाली गई, उसके बावजूद सारे के सारे लोग उसके पीछे हाथ धो के पड़े हैं, लोग उसे जीने नहीं दे रहे हैं, चैन की सांस नहीं लेने दे रहे हैं। और उसको गुस्सा आया इसलिए क्योंकि वो सेटिंग के साथ गया था। आज आप क्या कहोगे? हम्म कल तो बहुत बड़े बड़े सफाई नामे आ गए। हाँ, फिर घर वालों को क्यों गुस्सा आया? क्योंकि वो दारू पी के गया था। एक बंदा हिमाचल से बिलासपुर गाड़ी में बैठ के जाता है दारू पी के, फिर उधर से जब वापसी करने लगता है, उसके साथ में एक महिला वकील होती हैं जो शायद उनके जान पहचान की भी, उनके रिलेटिव की हैं, तो वो भी गाड़ी में बैठी होती हैं, वो ड्रिंक एंड ड्राइव करता है और वो बगल में कानून से जुड़ी, कानूनी प्रक्रिया से जुड़ी एक महिला जो कि पेशे से वकील हैं, वो बगल में बैठे हैं, वो बंदा दारू पी के गाड़ी ड्राइव कर रहा है।
कैसे कैसे झूठ लेके आते हो तुम लोग टरू वालों को। मैंने पहले भी कहा था और फिर से मैं कह रही हूँ कि अगर कोई स्टोरी ही लाना है, मतलब झूठी स्क्रिप्ट ही लाना है, मतलब मनगढ़ंत इल्ज़ामात ही लगाने हैं, तो कोई सॉलिड चीज़ें लेके आओ ना, है ऐसे मनगढ़ंत चीज़ें लेके आए कि तुम यहाँ पर क्या साबित कर दोगे, कुछ साबित ना कर पाओगे। और जैसे आपकी जिज्जियाँ हमेशा झूठ बोलती हैं, फिर कुछ ही दिन बाद अपने मुंह से उनके सच निकल जाता है। वो कहा है कि अगर आप झूठ बोलोगे तो कुछ समय बाद भूल जाओगे ना कि लास्ट टाइम आपने का झूठ बोला था, फिर तो आपको वही याद रहेगा कि आप इस गली से इस गली गए थे, फिर इस गली से इस गली। आपको ये याद रहेगा जिस गली से आप गए थे, पर आपको ये याद नहीं रहेगा कि आपने दर्शकों को क्या बताया था कि हम इस गली से न जाए कि उस गली गए थे, फिर हम वहाँ से वहाँ निकल गए, तो वो तो आप भूल गए, आपको बस याद रहा जिस गली से गए। तो ऐसा जिज्जी अक्सर कर देते हैं, फिर सब्सक्राइबर पकड़ लेते कि हैं तुमने तो ये बताया था। ऐसा न जाने कितनी बार, अनगिनत बार हुआ है जो इनके सबके झूठ पकड़े गए हैं। एक बार फिर से ना ये चीज़ सच साबित हो गई, पर अब जानना ये ज़रूरी है कि इसके पीछे की वजह क्या है। हालांकि वजह तो बहुत बार हमने सुनी है, बहुत लोगों के मुंह से सुनी है, हर चैनल पे सुनी है, और जितने रिएक्शन चैनल हैं, लाइव चैनल हैं, हर किसी में सबने अपने अपने विचार भी व्यक्त करे हैं कमेंट्स के माध्यम से, वैसे भी लाइव में भी जाकर। लेकिन असली वजह अब Ankush ने यहाँ एक्सेप्ट तो कर ही लिया है, मुझे लगता है कि जल्द से जल्द उनका वर्जन भी आ जाएगा, वो अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखेंगे। शायद वो कहीं यात्रा पे जाने वाले थे और अगर वहाँ पर नहीं गए हैं तो शायद वो अपना बताएं वर्जन, और अगर गए हैं तो मैं भी वहाँ से वापसी करने के बाद बताएं, क्योंकि अगर जो लास्ट वीडियो था तो उसमें इस बारे में मम्मी से बात हो रही थी जाने को लेकर कि आप जाओगे कि नहीं जाओगे। अब गए हैं या नहीं गए ये तो अभी यही लोग जान सकते हैं। हाँ, पर अब यहाँ से क्लियरिटी मिल गई है इनके सब्सक्राइबर्स को कि जो कल तक अफवाह मानी जा रही थी, जिस बात पे लोगों को दम नहीं लग रहा था, जिसमें लग रहा था कि ये मनगढ़ंत कहानी हो सकती है, क्योंकि टरू वालों की बातों को कुछ लोग भरोसा भी कर रहे थे, इनके सब्सक्राइबर्स भी भरोसा कर रहे थे, लेकिन कुछ लोगों को ये तो पता था कि ये सारी चीज़ें झूठी नहीं हैं, पर इनके मुंह से सुनना चाहते थे। तो I think अब उनको श्योरिटी आ गई होगी उनका ये बंधे शब्दों में ओके से ही, क्योंकि ओके भी बहुत बड़ी चीज़ है, बहुत बड़ी सहमति देता है। और मैंने जैसे कि कल बात करी थी कि इन्होंने कुछ कमेंट्स को हार्ट दिया था, तो वो भी सहमति का ही चीज़ था, प्रतीक था। लेकिन हार्ट तो नॉर्मली ये लोग कहते हैं कि कोई किसी भी कमेंट को दे देता है, तो आज ओके शब्द को लोग समझ जाएंगे और अब इस चीज़ को समझ जाएंगे कि जो लास्ट में लिखा था कि सही टाइम पे सही एक्शन होगा या सही चीज़ का फैसला आएगा, असलियत सामने आएगी, तो वो सही टाइम के लिए अब वो क्या और वेट करेंगे या किसी प्रोसेस के अंतर्गत वो अपना काम कर रहे हैं, ये आपको वक्त पे पता चल ही जाएगा। और अगर हम बात करें झूठ की दीवानी की और अपनी दूसरी जिज्जी की, तो अभी तक तो इनका कोई भी किसी प्रकार का वीडियो नहीं आया है। हम्म और अगर आने वाला है तो शाम तक आ सकता है, रात तक भी आ सकता है। और अगर वाकई में वो भी अब सुलट रहे हैं, पुलट रहे हैं और कुछ कानूनी प्रक्रिया का अब अगर कुछ वार हो चुका है तो जाहिर सी बात है उधर से भी तौर तरीके ढूंढे जाएंगे। लेकिन वाकई में सोचना पड़ेगा कि भाई साहब ऐसा कौन बुद्धिजीवी समाज का इंसान होता है जो कानूनी प्रक्रिया वाले क्षेत्र में ही इस प्रकार की हरकत कर देता है। उस जगह पे तो लोग सोच समझ के ये सारी हरकतें करते हैं, मतलब मेच्योरिटी नहीं थी, मेच्योरिटी की कमी रह गई जो वहाँ पर इस प्रकार की हरकतें करी। मतलब यार अगर कोई करता तो सोचता चलो ठीक है अपने गली चौबारे में या फिर कहीं और जगह पे जहाँ पे कोई पुख्ता सबूत ना मिल पाता, लेकिन वहाँ पे उन्होंने ऐसी हरकत करी है। और इनके कुछ ही लोग जो सपोर्टर्स हैं वही बता रहे हैं कि हाँ सीसीटीवी फुटेज में आया है, मार पिटाई हुई है, फलाना धमाका हुआ है। सब्सक्राइबर्स आके कमेंट्स कर रहे हैं कि ऐसा ऐसा हुआ है, वैसा वैसा हुआ है। तो भाई साहब अब तो तुम्हारे सपोर्टर्स भी बोल रहे हैं और प्लस जिनके साथ हुआ है ये इंसिडेंस वो उन्होंने भी हामी भर दी है। लेकिन टरू वाले ऐसे बोल रहे हैं जैसे कि भाई साहब कोई बहुत अच्छा काम किया है। मार पिटाई, कानून को अपने हाथ में लेना, भले आप किसी भी बात से दुखी हो, ये प्रवोक भी खुद करो, मार पिटाई भी खुद करो, मतलब चट भी मेरी पट भी मेरी, है ना। तो इस चीज़ को लेकर भाई मैं तो बस यही कहना चाहूँगी ना कि अभी बहुत प्राउड का समय लग रहा है ना, एंजॉयमेंट लग रहा है। इतना सब कुछ होने के बाद अब तो कंफर्म हो गया, जब इस बंदे ने बता दिया, यस कर दिया, उसके बावजूद उस बंदे के माथे पे आपने कोई सिगन देखी? नहीं देखी ना। और कहीं चेहरे पे कुछ इस प्रकार का दुख देखा? नहीं देखा ना। उसको बहुत खुशी मिली। अब आप इस चीज़ को एक्सेप्ट करते हो कि उसके दिल में इतना भी प्यार नहीं, इतना का इतना भी प्यार नहीं। जो महिला अपने पति को पिटते हुए अपनी आंखों के सामने देख सकती, धक्का मुक्की देख सकती, उसके लिए आप शब्द सुन सकती है। तो I am so sorry, पर मुझे नहीं लगता कि उसको इतना भी प्यार है, इतना भी लगाव है, इतना भी कुछ है। बाकी आप सबको क्या लगता है आप अपना कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और इंतज़ार है बस अंकुश के वर्जन का कि असल में रियलिटी में उनके शब्द क्या हैं, कि क्या हुआ था स्टेप बाय स्टेप। हालांकि बहुत सारे लोगों के मुंह से हमने सुना है, पर जिसके साथ हुआ है उसकी चीज़ उसके मुंह से कुछ अलग ही तरीके से सारी स्टेप बाय स्टेप चीज़ें पता चलेंगी। चलिए जी अभी के लिए इतना ही, फिर हम आपको मिलेंगे नेक्स्ट किसी अपडेट के साथ। अभी के लिए इतना ही, टाटा बाय बाय।